Hello, welcome to VR Tricky. VR Tricky में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे बिहार बोर्ड द्वारा जारी ऑफिशियल model paper, जो कि सोशल साइंस का होगा। सोशल साइंस का बच्चों की बहुत ज़्यादा मांग थी कि सर सोशल साइंस को लेके आइए, तो आज हम देखेंगे सोशल साइंस के ऑब्जेक्टिव 80 क्वेश्चन एक ही वीडियो में देखेंगे और सारे सही आंसर के साथ देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हम सोशल साइंस का model paper देखते हैं जो बिहार बोर्ड के ऑफिशियल जारी की हुआ था। चलिए शुरू करते हैं सामाजिक विज्ञान का Objective टाइप क्वेश्चन। आगे बढ़ने से पहले आपसे अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि हम अच्छी से अच्छी तरीके से आपके लिए बिहार बोर्ड की तैयारी करवा सकें। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? तो हिंद चीन में आप आंसर अपना सोच के रखेंगे, फिर उसके बाद मैं अपना आंसर बताऊंगा, ठीक है, ताकि इस तरह से आपको प्रैक्टिस हो सके। तो पहला क्वेश्चन, हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? तो इसमें चीन शामिल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वियना कांग्रेस कब हुआ था? वियना कांग्रेस कब हुआ था? तो वियना कांग्रेस 1815 में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में गदर पार्टी की स्थापना किसने की? ये बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में पूछता है, तो आप इसको अच्छे से देख के जाएंगे। भारत में गदर पार्टी की स्थापना लाला हरदयाल ने की, ठीक है। इसका आंसर तीसरे का आंसर हो जाएगा सी, लाला हरदयाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में किस संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में किस संस्था का उदय आर्थिक दुष्प्रभावों को समाप्त करने के लिए हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा यूरोपीय संघ, ठीक है। चौथा का आंसर डी। पांचवा देखते हैं, नरोत्तम सिहानुक किस देश के शासक थे? तो नरोत्तम सिहानुक कंबोडिया देश के शासक थे। पांचवा का डी। नेक्स्ट देखते हैं, वाष्प चलित इंजन का आविष्कार किसने किया था? वाष्प चलित इंजन का आविष्कार जेम्स वॉट ने किया था। छठा का बी आंसर। सातवां, Tata iron and steel company की स्थापना कब की गई? टाटा आयरन और स्टील कंपनी की स्थापना कब की गई? तो 1907 ईस्वी में। सातवां का बी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोलघर कहाँ स्थित है? गोलघर कहाँ स्थित है? तो गोलघर फेमस है, पटना में स्थित है, अपने बिहार में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? तो यह राष्ट्रपति थे F D Roosevelt. Next question, Napoleon संहिता किस वर्ष लागू की गई? नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू की गई? तो ये लागू की गई 1804 ईस्वी में। हम इसलिए थोड़ा जल्दी चल रहे हैं क्योंकि इसमें 80 क्वेश्चन है और आपका समय बर्बाद ना करते हुए सिर्फ प्रैक्टिस करते हुए हम जल्दी जल्दी इसके देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैक फ्रंट की संधि कब हुई? फ्रैंक फ्रंट की संधि कब हुई? तो 11 का आंसर डी 1871 ईस्वी में। कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? ये भी फेमस क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में पूछता है कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था। तो कार्ल मार्क्स का जन्म आप बता पा रहे हैं इसका आंसर? कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन अस्तित्व में आया? 1991 में निम्न में से कौन अस, कौन अस्तित्व में आया? तो नई आर्थिक की नीति अस्तित्व में आई, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा इसका जो आंसर है आप एक बार कंफर्म भी कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इन आर्थिक क्रियाओं में कौन प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? मतलब इन सभी में से कौन सा प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है, आप इस पर भी ध्यान देंगे, है या नहीं है, क्या पूछ रहा है, ठीक है। तो अभी इसमें पूछ रहा है नहीं है, तो कौन सी प्राथमिक क्षेत्र की नहीं है? बैंकिंग जो है वो प्राथमिक क्षेत्र में नहीं आती है। आगे चलते हैं। जमशेदपुर, दुर्गापुर, भिलाई और सलेम किस उद्योग का केंद्र है? तो ये केंद्र हैं आयरन और स्टील। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रति व्यक्ति आय का आशय क्या है? प्रति व्यक्ति आय का आशय क्या है?
प्रति व्यक्ति आय का आस्य औसत आय है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोलह का डी आंसर हो जाएगा, औसत आय। आगे चलते हैं सत्रह क्वेश्चन में, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ। सत्रह का आंसर सी हो जाएगा। अठारह, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? ये तो सबसे हल्का क्वेश्चन है, आप सभी को आना चाहिए। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है, बांग्लादेश की राजधानी क्या है, यह सब आपको याद होनी चाहिए। ये तो जनरल नॉलेज में आता है। तो बांग्लादेश की मुद्रा टका है, ठीक है, टका। नेक्स्ट, राष्ट्रीय आय का अर्थ है, राष्ट्रीय आय का अर्थ उत्पादन के साधनों की आय, ठीक। अठारह का आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ? भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून उन्नीस सौ छियासी में लागू हुआ। बीस का आंसर बी। इक्कीस देखते हैं, भूमि विकास बैंक द्वारा किस प्रकार का ऋण प्रदान किया जाता है? भूमि विकास बैंक द्वारा किस प्रकार का ऋण प्रदान किया जाता है? तो दीर्घकालीन ऋण, ठीक है। बाईस देखते हैं, भारत किस प्रकार की आर्थिक प्रणाली, भारत में किस प्रकार की आर्थिक प्रणाली पाई जाती है? तो भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था पाई जाती है। भारत एक मिश्रित अर्थव्यवस्था का देश है। नेक्स्ट चलते हैं तेईस पे, नागा अर्जुन सागर परियोजना संबंधित है। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है। नागा अर्जुन सागर परियोजना कृष्णा से। तेईस का आंसर डी। चौबीस देखते हैं, छब्बीस दिसंबर 2004 को विश्व का कौन भाग सुनामी से प्रभावित हुआ? तो जो प्रभावित हुआ वो था बंगाल की खाड़ी। चौबीस का आंसर डी हो जाएगा। पच्चीस देखते हैं, सामान्य संचार व्यवस्था को बाधित होने बाधित होने का मुख्य कारण क्या है? सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण केबल का टूट जाना होगा। पच्चीस का आंसर ए। छब्बीस देखते हैं, बाढ़ क्षति पहुंचाती है।
बाढ़ क्षति पहुंचाती है, फसलों को ही पहुंचाती है। जब बाढ़ आता है तो फसल भी बर्बाद होते हैं, पशु भी उसमें बह जाते हैं, भवनों भवन भी टूट जाते हैं। तो यानी कि इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी को। छब्बीस का आंसर डी हो जाएगा। सत्ताईस नंबर, स्वर्णिम चतुर्भुज संबंधित है। स्वर्णिम चतुर्भुज संबंधित है तो स्वर्णिम चतुर्भुज सड़क मार्गों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाढ़ के समय लोगों को जाना चाहिए। जब बाढ़ आता है तो लोगों को कहाँ जाना चाहिए? तो लोगों को जब बाढ़ आती है तो उच्च भूमि पर जाना चाहिए, जहाँ का स्थान ऊंचा, ऊंचे स्थान पर जाना चाहिए, जहाँ से वो बाढ़ के प्रभाव से बच सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में कौन क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? निम्न में से कौन क्षेत्रीय राजनीतिक दल है, यानी कि ऐसा राजनीतिक जल दल जो अपने क्षेत्र तक ही सीमित है। तो उनतीस के आंसर हो जाएगा जनता दल यूनाइटेड, यानी कि जो अपने बिहार का है वो जनता दल यूनाइटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वैसे भारतीय जनता पार्टी ये तो नेशनल पार्टी है, हर राज्य में इसकी पार्टी है, ठीक है। नेशनल इंडियन नेशनल कांग्रेस भी राष्ट्रीय पार्टी है, कम्युनिस्ट भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पंचायत के चुनाव, पंचायतों का चुनाव कौन करवाता है? तो आपके जो गांव में है वो मुखिया पंचायत जो होता है उसका चुनाव कौन करवाता है? तो वो करवाते हैं राज्य चुनाव आयोग करवाता है। तो तीस का आंसर सी हो जाएगा। आगे चलते हैं, तीस इकतीस क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस राज्य से पंचायती राज की शुरुआत हुई? भारत के किस राज्य से पंचायती राज की शुरुआत हुई? तो राजस्थान से पंचायती राज की शुरुआत हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्ष 1975 में भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? यानी कि वर्ष 1975 भारतीय राजनीति में किस लिए जाना जाता है? तो ये जाना जाता है जनता पार्टी की सरकार बनी थी, ठीक है। बत्तीस का आंसर हो जाएगा, नहीं माफ़ कीजिएगा, इसका आंसर ये नहीं होगा, बल्कि बत्तीस का आंसर सी, देश में आंतरिक आपातकाल लागू हुआ था। तो बत्तीस का आंसर क्या होगा? बत्तीस का आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ताड़ी विरोध आंदोलन किस प्रांत से शुरू किया गया?
आंध्र प्रदेश से शुरू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौंतीस, थर्टी फोर, धर्म को समुदाय का मुख्य आधार कौन मानता है? धर्म को समुदाय का मुख्य आधार सांप्रदायिक मानते हैं, ठीक है। चौंतीस का ए। आगे चलते हैं, पैंतीस में चलते हैं। सत्ता में साझेदारी सही है क्योंकि, सत्ता में साझेदारी सही है क्योंकि विभिन्न समुदायों के बीच टकराव कम करती है, ठीक। पैंतीस का आंसर डी हो जाएगा। छत्तीस देखते हैं। हम इसलिए जल्दी जल्दी बढ़ रहे हैं क्योंकि मैट्रिक के एग्ज़ाम में समय कम है और हमें जल्दी जल्दी से अपनी प्रैक्टिस करनी है और अपने प्रैक्टिस को मजबूत करना है, इसलिए हम चल रहे हैं, ठीक है। नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन का मुख्य उद्देश्य क्या है? नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो लोकतंत्र की स्थापना करना है, ठीक है, लोकतंत्र की स्थापना करना। आगे चलते हैं सैंतीस क्वेश्चन में, भारत के इन राज्यों में कौन कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? मतलब कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? सैंतीस नंबर का आंसर हो जाएगा, ये तो आपको पता ही होगा, सैंतीस का झारखंड सबसे बड़ा उत्पादक है। नेक्स्ट चलते हैं अड़तीस, सौर ऊर्जा के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त राज्य है। सौर ऊर्जा मतलब सबसे ज़्यादा सौर ऊर्जा के लिए उत्पादन के लिए राजस्थान। अड़तीस का आंसर सी। नेक्स्ट चलते हैं, बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कौन है? बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कोसी नदी घाटी परियोजना है। उनचालीस का आंसर बी होगा। चालीस की ओर चलते हैं, चालीस देखते हैं, सुंदरवन टाइगर रिजर्व कहाँ है? ये भी फेमस क्वेश्चन है। सुंदरवन टाइगर रिजर्व कहाँ है? सुंदरवन टाइगर रिजर्व पश्चिम बंगाल वेस्ट बंगाल में है। अभी हमने आधा चालीस क्वेश्चन पूरा कर लिया है, यहाँ पे अस्सी क्वेश्चन है और इन अस्सी क्वेश्चनों में से आपको चालीस का ही आंसर देना है, ठीक है। चलिए हम आधे क्वेश्चन तक पहुँच गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इकतालीस क्वेश्चन देखते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर इसमें से किसी भी कोई भी प्रश्न अगर का उत्तर अगर आपको गलत लग रहा हो और जो आपको लग रहा हो कि इसका आंसर ये होगा, तो आप कमेंट में नीचे डाल दीजिएगा, हम इसको पिन कर देंगे, ठीक है। अगर आपको ऐसा लगे कि किसी का आंसर गलत हो तब आप आंसर को कमेंट कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इकतालीस क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबा बांध कौन है? भारत में सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध है। हल्का क्वेश्चन था, आसान सा था। बयालीस, कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? कौन सा प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? विद्युत। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व मध्य रेल का मुख्यालय कहाँ है? पूर्व मध्य रेल का मुख्यालय कहाँ है? हाजीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चावल है, चावल क्या है? खरीफ फसल, रबी फसल, ज़्यादा फसल या इनमें से कोई नहीं? तो चावल खरीफ फसल है। चवालीस का आंसर ए हो जाएगा। पैंतालीस देखते हैं। निम्न में से कौन निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है? निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है कौन? सेल। पैंतालीस का आंसर सी हो जाएगा। छियालीस देख लेते हैं। कौन खनिज कोडरमा से संबंधित है? कौन सा खनिज कोडरमा से संबंधित है? छियालीस का ए बॉक्साइट। अगर आपको इसका आंसर कुछ और लगता हो तो आप नीचे ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। सैंतालीस नंबर देखते हैं। ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम है। ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम हरित क्रांति। सैंतालीस का ए हो जाएगा। अड़तालीस देखते हैं। लीची के उत्पादन के लिए बिहार में कौन दो जिले प्रसिद्ध हैं? ये भी बहुत आसान है, सबको पता है। लीची कहाँ बिहार में सबसे ज़्यादा उगती है? अगर आपको एक भी याद है, आपको तो पता है मुजफ्फरपुर में। अगर आपको एक भी एक याद है तो ये दोनों के दोनों हो जाएंगे, मुजफ्फरपुर और वैशाली। नेक्स्ट क्वेश्चन, आय तथा उपभोग का अंतर। आय तथा उपभोग का अंतर क्या होता है? तो ये बचत कहलाता है। उनचास का सी हो जाएगा। पचास देखते हैं। इनमें से कौन व्यापारिक बैंक की जमा का प्रकार नहीं है? तो इसका आंसर होगा अधिविकर्ष। पचास का आंसर सी हो जाएगा। इक्यावन देखते हैं। पूंजी बाजार में किस प्रकार के ऋणों का लेन देन होता है? पूंजी बाजारों में किस प्रकार के ऋणों का लेन देन होता है? तो ये होता है दीर्घकाल। इक्यावन का आंसर बी होगा। किसने कहा ग्राहक हमारी दुकान में आने वाले सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं, वह हम पर निर्भर नहीं, हम उन पर निर्भर हैं। तो ये ऐसा किसने कहा कि ग्राहक हमारी दुकान में आने वाला सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है, वह हम पर निर्भर नहीं, हम उन पर निर्भर हैं। ये तो आप तभी बता सकते हैं जब आप किताब अच्छे से पढ़े होंगे। तो इसका आंसर होगा महात्मा गांधी। ठीक, बावन का आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं तिरपन, इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? तो शिक्षा। तिरपन का आंसर सी हो जाएगा। चौवन देखते हैं, इनमें से कौन, इनमें से ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत कौन है? ज्वारीय ऊर्जा। चौवन का ए। पचपन देखते हैं, गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कब हुआ था? ये भी आप तभी बता पाएंगे जब आप बुक अच्छे से पढ़े होंगे। तो गोंडवाना समूह के झील कोयले का निर्माण 25 करोड़ वर्ष पूर्व, ठीक है, 25 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ था। छप्पन देखते हैं, निम्न में से खरीफ की फसल कौन है? यहाँ आप पूरा पढ़ लेंगे एक बार, कौन है कौन नहीं है, तो घुमा के दे देता है। इसमें पूछा है कौन है, तो इसमें आंसर होगा, अच्छा चलिए ये आप आंसर आप खुद बताएंगे क्योंकि एग्ज़ाम में आना ही आना है, कौन सा खरीफ फसल है कौन सा रबी फसल है, तो आपको बहुत ज़रूरी है कि आप देख के जाएंगे कि कौन सी फसल खरीफ की है कौन सी फसल रबी की है, तो इसका आंसर भी आप ही देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इनमें से कौन रेशेदार फसल नहीं है? इनमें से कौन रेशेदार फसल नहीं है? तो गन्ना जो है वो रेशेदार फसल नहीं है, बाकी जो कपास है वो रेशेदार है, जूट, सन ये सब रेशेदार हैं। इसका आंसर हो जाएगा संतावन का सी। अंठावन देखते हैं, कंडाला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? कंडाला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? तो कंडाला विशेष आर्थिक क्षेत्र गुजरात में है। तो अंठावन का आंसर बी हो जाएगा। गुटनबर्ग का जन्म हुआ था, ये भी आसान सा क्वेश्चन है, गुटनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ था? तो गुटनबर्ग का जन्म जर्मनी में हुआ था, ठीक है, जर्मनी इसका आंसर होगा। साठ देखते हैं, इंग्लैंड में मुद्रण कला की शुरुआत किसने की? इंग्लैंड में साठ नंबर का आंसर हो जाएगा कैक्सटन, कैक्सटन। इकसठ नंबर देखते हैं, 1917 में पहली रूसी क्रांति किस नाम से जानी जाती है? तो 1917 की पहली रूसी क्रांति फरवरी के नाम से जानी जाती है। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देखेंगे अपना स्कोर देखेंगे कि आप इसमें से कितना सही किए हैं। देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा जो भी आपके मैट्रिक के स्टूडेंट होंगे, ठीक है। बासठ नंबर देखते हैं, लाल सेना का गठन किसने किया था? लाल सेना का गठन किसने किया था?
स्टालिन ने। स्टालिन इसका आंसर हो जाएगा। तिरसठ नंबर देखते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई? ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। तिरसठ का आंसर बी होगा। आगे चलते हैं, ये भी बहुत सा आसान सा क्वेश्चन, तख्त श्री हरमंदर जी साहिब कहाँ स्थित हैं? तो ये स्थित हैं अपने बिहार में, अपने बिहार राज्य में। कहाँ पे? पटना में। चौंसठ का आंसर ए हो जाएगा। बहुत सा आसान सा क्वेश्चन, फिर एक बार और, सिपाही विद्रोह कब हुआ था? ये सब ऐसे क्वेश्चन है जो बिहार बोर्ड द्वारा बार बार पूछे जाते हैं। सिपाही विद्रोह कब हुआ था? तो सिपाही विद्रोह अट्ठारह सौ सत्तावन में हुआ था, ठीक है। पैंसठ का आंसर हो जाएगा बी। छाछठ देखते हैं, श्वेत क्रांति की, श्वेत क्रांति का संबंध अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से है? तो श्वेत क्रांति का संबंध प्राथमिक क्षेत्र से है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? आप बिहार में रहते हैं तो बिहार दिवस पता होना चाहिए। बिहार दिवस कब मनाया जाता है? बिहार दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। सड़सठ का आंसर बी होगा। सबसे बड़ा पशु मेला आयोजन कहाँ होता है? ये भी सबसे आसान क्वेश्चन, अपने सोनपुर में होता है। जो सोनपुर का मेला लगता है, आप सभी ने सुना होगा इसको, ठीक है। अड़सठ का ए आंसर हो जाएगा। उनहत्तर देखते हैं, सासाराम का ऐतिहासिक शासक का मकबरा स्थित है। ये भी बहुत ही फेमस क्वेश्चन है पूरे बिहार का। सासाराम में ऐतिहासिक शासक का मकबरा शेर शाह सूरी का है, ठीक है, जो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है। फ्लाइंग शटल मशीन का आविष्कार किसने किया? फ्लाइंग शटल मशीन का आविष्कार जॉन के ने किया। सत्तर का आंसर बी हो जाएगा। इकहत्तर देखते हैं, दुर्गापुर स्टील प्लांट किस राज्य में स्थित है? हम जल्दी जल्दी चलेंगे क्योंकि हमें प्रैक्टिस करना है, ठीक है, इसलिए आप अपना आंसर जल्दी जल्दी सोचते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे। और अगर अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंड्स को भी इसको दिखाएंगे, फ्रेंड्स में भी शेयर करेंगे। हम इसके आगे भी लेके आएंगे, साइंस है, मैथ है, संस्कृत है, ठीक है। इकहत्तर नंबर देखते हैं, Durgapur steel power steel plant किस राज्य में स्थित है? तो दुर्गापुर स्टील पावर प्लांट पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसका इकहत्तर का आंसर सी हो जाएगा। बहत्तर देखते हैं, सेडान युद्ध कब हुआ था? सेडान का युद्ध 1870 ईस्वी में हुआ था। सेडान का युद्ध 1870 ईस्वी में। तिहत्तर नंबर देखते हैं, हेगल कौन था? हेगल कौन था? हेगल एक दार्शनिक था।
चौहत्तर नंबर, मार्च 1946 में फ्रांस एवं वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है हनोई समझौता। हनोई समझौता। पचहत्तर देखते हैं, पचहत्तर नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इसमें टोटल अस्सी क्वेश्चन है। पचहत्तर नंबर का क्वेश्चन देखते हैं, बंगाल विभाजन कब निरस्त निरस्त किया गया? बंगाल विभाजन कब निरस्त किया गया? तो ये 1905 ईस्वी में किया गया। ठीक है, 1905 इसका ए आंसर होगा। छिहत्तर देखते हैं, किस भूकंपीय तरंग की गहनता सबसे कम होती है? तो ये होती है एस तरंग। छिहत्तर का आंसर बी हो जाएगा। सतहत्तर देखते हैं, कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में है? कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में है? तो सतहत्तर का आंसर डी 97 परसेंट। अठहत्तर देखते हैं, बिहार की किस नदी पर नदी घाटी परियोजना नहीं है? फिर से एक बार पूछा है हमसे यहाँ पे, नहीं है। ठीक है, तो किस नदी, बिहार की किस नदी पर नदी घाटी परियोजना नहीं है? पुनपुन पे। ठीक है, पुनपुन इसका आंसर हो जाएगा। सेवेंटी नाइन देखते हैं, गेहूं फसल है, फिर से एक बार वही वैसा ही क्वेश्चन आ गया, रबी फसल खरीफ फसल से। इस पर देखा ये आपका शायद तीसरा क्वेश्चन था, तो आप अच्छे से रबी फसल खरीफ फसल कौन सी रबी है कौन सी खरीफ है इसको आप देख लेंगे। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। आखिरी क्वेश्चन देखते हैं, अस्सी, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध इनमें से किससे है? बलवंत राय मेहता कमेटी कमेटी का संबंध इसमें से पंचायती राज व्यवस्था से है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा अस्सी का बी आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने एक से लेके अस्सी तक सारे Objective Question का आंसर देख लिया है। अगर आपको इनमें से किसी का आंसर गलत लगता हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, हम उसको पिन कर देंगे। ये अभी हमने जो किया वो बिहार बोर्ड द्वारा जारी ऑफिशियल पेपर model paper था। आप इसको अच्छे से देख के जाएंगे क्योंकि हो सकता है इसमें से क्वेश्चन रिपीट करें, और अपने प्रैक्टिस को बनाए रखेंगे। हम आगे भी आगे भी इसकी सीरीज़ चालू रखेंगे जब तक से आपका मैट्रिक का एग्ज़ाम नहीं होता। तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर करेंगे और हेल्प करेंगे, सपोर्ट करेंगे, तभी हम आ, आपके लिए आगे संस्कृत का, मैथ का, ये सब जो बचा हुआ है आपके लिए वो क्वेश्चन लेके आएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लेके आएंगे और आपके साथ एग्ज़ाम में भी बने रहेंगे। तो आप हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ जितने भी टेंथ में मैट्रिक में हैं उन सभी को शेयर कीजिएगा। ठीक है, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखें, प्रैक्टिस करें। ठीक, एग्ज़ाम में ज़्यादा दिन नहीं है। ठीक है, तो सभी को all the best, thank you for the watching, VR Tricky.